नमस्कार, आप सभी लोगों का स्वागत है डिफेंस ऑफिसर्स एकेडमी के यूट्यूब चैनल पे। आज का टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है R I M C के एस्पिरेंट्स के लिए। बेसिकली आप R I M C जून और दिसंबर दो हज़ार चौबीस के लिए कैसे प्रिपरेशन करेंगे, मुझे मालूम है कि बच्चे स्कूल गोइंग भी हैं, वो कैसे तैयारी करेंगे, कैसे टाइम टेबल बनाना है और कैसे सारे सब्जेक्ट्स पे फोकस करना है। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि हम इन सभी टॉपिक्स के ऊपर बात करने वाले हैं। मेरा नाम है Suraj Arya and I am the academic head of Defence Officers Academy. Let's get started. देखिए, सबसे पहले R I M C के नेचर को आपको समझना पड़ेगा। तीन इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स R I M C में आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है, जिसमें सबसे पहला है आपका मैथमेटिक्स। ओके, अब मैथमेटिक्स को भी मैं टू पार्ट्स में डिवाइड करना चाहूँगा। इसमें एक है एलिमेंट्री पार्ट और दूसरा है इसमें ओलंपियाड पार्ट। ये जो ओलंपियाड पार्ट है ना, इसका जो कंफर्मेशन है वो हंड्रेड परसेंट नहीं कह सकते अभी, क्योंकि ऐसा देखिए पिछले दो समय दो सेशंस से हम देखेंगे R I M C के आपसे ओलंपियाड बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं और चांसेस है कि इस बार भी आपसे पूछे जा सकते हैं। ठीक है, जितने भी इंफॉर्मेशन हमें मिली है R I M C की तरफ से तो नहीं बोलूँगा मैं, लेकिन पेरेंट्स की तरफ से जो इन्फॉर्मेशन हमें मिली है वो ये मिली कि जो जिस टीचर ने ओलंपियाड बेस्ड क्वेश्चंस सेट किए थे मैथ्स के पेपर में, वो टीचर R I M C छोड़कर चले गए, नए टीचर आ चुके हैं। अब कम चांसेस है, कम प्रोबेबिलिटी है कि आपको ओलंपियाड बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाएं, लेकिन फिर भी we have to prepare for the worst case scenario. कुछ भी हो सकता है, इसलिए हम लोग ओलंपियाड बेस्ड क्वेश्चंस की भी बात करेंगे, क्योंकि पिछले दो सेशन से R I M C olympiad based questions ही बच्चों से पूछ रहा है। तो मैथ्स को मैंने टू पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है। पहले आपको मालूम होना चाहिए ना कि आपसे क्या क्या चीज़ें पूछी जा सकती हैं। अच्छा, उसके बाद आता है इंग्लिश। इंग्लिश को भी मैं दो पार्ट्स में डिवाइड करूंगा। एक तो हो गया ग्रामर पार्ट इसका, which is nothing but objective part, ठीक है, ग्रामर को मैं ऑब्जेक्टिव पार्ट बोलूंगा। और एक हो गया आपका राइटिंग, राइटिंग एंड रीडिंग, ठीक है, इसको मैं सब्जेक्टिव बोल दूंगा। वैसे तो पेपर टोटली आपका सब्जेक्टिव ही होता है, लेकिन कभी कभी ग्रामर वाले पोर्शन में आपको चार ऑप्शंस मिल जाते हैं, तो इसलिए उसमें मैंने ऑब्जेक्टिव लिखा हुआ है। और रही बात जी के की, तो जी के में भी मैं दो पोर्शन में इसको डिवाइड करने वाला हूँ। एक तो मेरी स्टैटिक जी के हो गई जो R I M C में पूछी जाती है, उसके अलावा करंट अफेयर्स। R I M C इकलौता ऐसा एग्जाम है, जहाँ तक आर एम एस और सैनिक स्कूल की बात है तो R I M C इकलौता एग्जाम है जहाँ पर बच्चों से करंट अफेयर्स पूछे जाते हैं, करंट अफेयर्स पर बेस्ड क्वेश्चंस बच्चों से पूछे जाते हैं। तो करंट अफेयर्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है R I M C के एग्जाम में। अब ये आपके सारे आ, सब्जेक्ट्स हैं जो बेसिकली R I M C आपसे पूछता है, और हर सब्जेक्ट को हमने टू टू पार्ट्स में डिवाइड करा है। अगर मैं मैथ्स की भी बात करूँ तो उसमें एलिमेंट्री मैथ्स है और साथ साथ ओलंपियाड बेस्ड मैथ्स भी है। अब कैसे तैयारी करें, किस तरीके से हम इन तीनों सब्जेक्ट्स को फोकस कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले बच्चे को ये आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि उसका कौन सा सब्जेक्ट सबसे ज़्यादा वीक है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मेरा इंग्लिश वीक है और मेरी मैथ्स में अच्छी पकड़ है और जीके में अच्छी पकड़ है, तो मैं इंग्लिश को थोड़ा सा कंपैरेटिवली ज़्यादा समय दूंगा। देखिए, पहले मुझे ये भी देखना पड़ेगा कि टोटल टाइम में से, टोटल ट्वेंटी फोर आवर्स में से मेरे पास कितना समय बचता है पढ़ाई के लिए। सपोज ट्वेंटी फोर आवर्स में से अगर मैं आठ घंटे हटा दूं, आठ घंटे वो घंटे हैं जो आप सोते हैं, ठीक है, ये आपके स्लीपिंग आवर्स हैं, मैंने आठ घंटे हटा दिए सपोज, बचे सिक्सटीन आवर्स। सिक्सटीन आवर्स में भी मैं ये मानते हुए चलता हूँ कि एट आवर्स तो आपके स्कूल में जाते हैं, ठीक है। उसके अलावा कुछ मिसलेनियस एक्टिविटीज़ में आपके, मैं ये प्रैक्टिकल बात कर रहा हूँ, मैं मिसलेनियस एक्टिविटी में फिर से आपके तीन से चार घंटे जाएंगे। मिसलेनियस का मतलब है बच्चे ट्रैवल भी करते हैं, स्कूल से घर भी आते हैं, बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। अब बच्चे आपके पास मुश्किल से चार घंटे अपनी पढ़ाई के लिए। ये मैं उन बच्चों की बात कर रहा हूँ जो स्कूल गोइंग है। इन चार घंटों में वो कैसे, ज़रूरी नहीं है कि चार घंटे एट अ स्ट्रेच आपको मिल जाए, हो सकता है कि दो घंटे आप मॉर्निंग में निकालो, दो घंटे आप शाम को निकालो। तो किस तरीके से आप इन चार घंटों को प्रॉपरली यूटिलाइज कर सकते हैं और कैसे आप ऑल्टरनेट बेसिस में, जैसे फॉर एग्जांपल जीके वाला पोर्शन है, जीके वाला जीके को आप ऑल्टरनेट ले सकते हैं। जैसे आपने एक दिन मैथ्स करा, इंग्लिश करा, दूसरे दिन आपने जीके को मैथ्स के साथ कॉम्बो कर दिया, ठीक है। इस तरीके से आप ऑल्टरनेट वे में जीके ले सकते हैं, क्योंकि जीके का पोर्शन क्या है ना, देखिए जीके में you just have to read lot of facts plus current affairs because you get four options. G K का पेपर टोटली ऑब्जेक्टिव है। Let me make it very clear, the paper of G K is totally objective. जिन बच्चों को नहीं मालूम, मैं बता देता हूँ कि जीके के पेपर में आपको चार ऑप्शंस भी देखने को मिलेंगे। हाँ, कुछ क्वेश्चंस आते हैं लास्ट में जो fill in the blanks kind of होते हैं, ठीक है, जिसमें you don't get options, लेकिन पेपर वो भी ऑब्जेक्टिव ही है एक तरीके से देखा जाए। मैथ्स का पेपर is totally subjective, ठीक है। तो जो आपके चार घंटे जो आपने बचाए हैं अपने स्कूल गोइंग स्टूडेंट की बात कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि बच्चे एग्जॉस्ट भी हो जाते हैं। मैं तो चाहता हूँ कि बच्चे कम से कम आधा घंटा फिजिकल एक्टिविटी भी करें, ठीक है। बच्चे फिर कहीं और स्कूल ट्यूशन्स भी जाते हैं, मुश्किल से जो तीन से चार घंटे पढ़ते हैं, मैं चार घंटे आइडियल टाइम समझ के आपको आ, देख रहा हूँ कि चार घंटे आपके पास बच ही जाते हैं आइडियली। अगर चार घंटे बचते तो उस चार घंटे को कैसे यूटिलाइज करेंगे वो आपको देखना है। अगर आपकी मैथ्स वीक है तो मैथ्स को आप ज़्यादा समय देना, दो घंटे आप मैथ्स को दे सकते हो, ठीक है, और डेढ़ घंटा आप इंग्लिश को दे सकते हो, अकॉर्डिंगली आधा घंटा आप जीके को दे सकते हो on the daily basis. Okay, अगर आपको लगता है मेरी इंग्लिश वीक है तो इंग्लिश को you can give two hours, maths को then one and half and G K को again half an hour accordingly. ठीक है, ये मतलब ये लॉन्ग टर्म प्लानिंग बता रहा हूँ मैं आपको, it's not a short term planning. ऐसे नहीं कि एग्जाम एकदम नियर बाई है। जून के पेपर के लिए आप ये स्ट्रैटेजी अप्लाई कर सकते हैं, इवन दिसंबर के पे, पेपर के लिए तो ये स्ट्रैटेजी काफ़ी एफिशिएंट है और काफ़ी इफेक्टिव रहने वाली है। ठीक है, तो सबसे पहले आपको ये देखना है कि आपके पास कितना समय बचता है ट्वेंटी फोर आवर्स में से और वो समय कब है आपके पास। ठीक है, मैं प्रेफर करता हूँ बच्चे, देखिए जैसे बच्चे मॉर्निंग सुबह स्कूल जाते हैं तो मैं ये प्रेफर करता हूँ कि बच्चे अगर फाइव टू सेवन, ओके, ये अगर दो घंटे निकाल सके पढ़ने के लिए, ओके, नहीं तो इसको आप फाइव टू सिक्स थर्टी भी कर सकते हो, क्योंकि बच्चों का क्या होता है, बच्चों का स्कूल होता है ना सात बजे से, तो you can you can make it five to six thirty also for you. पाँच से साढ़े छः आप पढ़ सकते हो, डेढ़ घंटा आपने यहाँ निकाल लिया। इसी तरीके से कम से कम ढाई डेढ़ घंटा या ढाई घंटा आपने इवनिंग में निकाल लिया या एक घंटा बीच में भी निकाल लिया आपने आफ्टरनून में। बेसिकली चार घंटे आपने यूटिलाइज करने हैं और चार घंटे आपने बेसिकली अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंगली कि कौन सा आपको अच्छा लगता है, किस में आपको इंटरेस्ट है या कौन सा आपका वीक सब्जेक्ट है, उसके अकॉर्डिंगली आपको टाइम एलोकेट करना है। जो वीक सब्जेक्ट है उसको आप ज़्यादा समय देंगे, क्योंकि कॉम्पिटेटिव एग्जाम में हर सब्जेक्ट में बैलेंस बनाना ज़रूरी है। कुछ बच्चे बोलते हैं हम मैथ्स ही करेंगे सिर्फ, उनका मैथ्स में इंटरेस्ट आता है, इंग्लिश में इसलिए बेचारे क्वालिफाई नहीं कर पाते। कुछ बच्चे बोलते हैं मैं जीके में काफ़ी इंटरेस्ट है और मैथ्स में काफ़ी इंटरेस्ट है, ठीक है, अगेन इंग्लिश उनके लिए प्रॉब्लम क्रिएट करता है। कुछ बच्चों की इंग्लिश बहुत अच्छी होती है, जीके में भी अच्छा कर लेते हैं, मैथ्स उनके लिए पहाड़ की तरह रहता है, तो मैथ्स बेचारे क्वालिफाई नहीं कर पाते। तो कॉम्पिटेटिव एग्जाम में ये बहुत ज़रूरी है कि you have to make balance, ठीक है, क्योंकि क्या है ना, देखिए, क्योंकि मैं आपको ये भी बता दूं, ये बेसिकली अगर मैं सिर्फ एग्ज़ाम क्वालिफाई करने की बात करूं, अगर आपके दो सौ में से सपोज़ अगर मैं अगर मैं मैथ्स की बात करूं, सपोज़ आउट ऑफ दो सौ अगर आपके एक सौ अस्सी भी आ गए, ठीक है, लेकिन इंग्लिश में इंग्लिश में सपोज आप अगर एक सौ पच्चीस में से अगर आपके मतलब you have not scored मतलब minimum fifty percent of marks, one twenty five में से फिफ्टी भी आ गए और जीके में भी आपने अच्छा किया, सपोज जीके में भी आपके सेवेंटी फाइव में से फिफ्टी आ गए सपोज, तो नंबर तो आपके काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन you have not qualified but English paper, क्योंकि आपने इंग्लिश में कम फोकस किया। रादर देन अगर बाय the way यहाँ पर आपने थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करा, मैथ्स में आपके वन फोर्टी आ गए, you have qualified, और यहाँ पर आपके सेवेंटी आ गए इंग्लिश में, तो वो it will make a difference. ये बच्चा अब ये क्वालिफाइड है, ओके। तो हर एक सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है।
आप मैथ्स में मास्टरी अचीव करने की सोचोगे तो बाकी सब्जेक्ट्स के, के साथ आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर आपसे मास्टरी नहीं देखी जाती, हर एक सब्जेक्ट में कम से कम आपको सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट की नॉलेज होनी चाहिए। If you will go for hundred percent, अगर मैं सोचूंगा कि इंग्लिश में मुझे महारत हासिल हो जाए बस I go for hundred percent, तो मैथ्स को कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। अगर आप सोचोगे कि मैथ्स में मुझे महारत हासिल करनी है तो आपको फिर इंग्लिश को कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, जी के को कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। तो आपको किसी भी सब्जेक्ट को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना, सबकी अपनी अपनी कट ऑफ है, तीनों सब्जेक्ट्स क्वालिफाई करने जरूरी है, तभी आप R I M C qualify कर, कर सकते हो। So you have to make it very clear that all the subjects are important. सारे सब्जेक्ट्स के लिए जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ टाइम होगा आपके लिए आपके लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अकॉर्डिंगली आप करेंगे, जो सब्जेक्ट वीक है उसको ज़्यादा समय देंगे, क्योंकि हर एक हर एक सब्जेक्ट में sixty to seventy percent mastery achieve करना बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। तो ये तो मैंने आपको बता दिया, आप स्ट्रैटेजी अपने अकॉर्डिंगली बनाएंगे, टाइम टेबल और आप अपने अकॉर्डिंगली बनाएंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि चार घंटे आपको एट अ स्ट्रेच चाहिए। आप मॉर्निंग अगर उठ सकते हैं तो सबसे बेस्ट है मॉर्निंग उठना, और मॉर्निंग में ही मैक्सिमम दो घंटे निकाल सकते हैं आप, it's up to you. रात को जल्दी सोगे तो आप मॉर्निंग चाहे तो चार बजे भी उठ सकते हैं, चार से छः पढ़ लेंगे तो आपने अपने लिए दो घंटे निकाल लिए, एक घंटा मिल जाएगा आपको स्कूल के लिए तैयार होने के लिए, ठीक है। तो ये सारे स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स के लिए मैं बोल रहा हूँ। जो बच्चे घर में हैं, जिन बच्चों के साथ, जिन बच्चों का टाई अप है स्कूल्स के साथ, तो उनके पास तो बहुत मौका है पढ़ने का, उनके पास तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। वो तो बहुत अच्छा टाइम, तो टाइम टेबल जितना समय आपके पास बचा हुआ है उस पर आप अलग अलग सब्जेक्ट को डिस्ट्रीब्यूट करो कि इतने घंटे में ये पढ़ूंगा, इतने घंटे पढ़ूंगा, इतने घंटे पढ़ूंगा। अब बेसिकली ठीक है, ये तो हो गया। अब मैं बेसिकली ये भी बताना चाहता हूँ कि अब जैसे बच्चे अभी नए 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 स्टार्ट कर रहे हैं R I M C की प्रिपरेशन, तो कौन से बुक सर अभी हम रिफर करें, क्या पढ़ें। देखिए सबसे पहले ना you have to go through the syllabus. आपको मैथ्स ऑलरेडी we have made video also on it, हमने वीडियो भी बनाई है सिलेबस के ऊपर, आप ज़रूर गो थ्रू कीजिएगा। आप आप R I M C maths syllabus Defence Officers Academy लिखेंगे, you get the syllabus. आप उस सिलेबस को गो थ्रू कीजिएगा अच्छे से, ठीक है। एलिमेंट्री में क्या आ रहा है, ओलंपियाड में क्या आ रहा है, इवन मैंने ओलंपियाड का सिलेबस भी बच्चों के साथ डिस्कस किया है, तो वो आप ज़रूर देखिएगा। मैंने ओलंपियाड को बेसिकली चार मॉड्यूल्स में डिस्ट्रीब्यूट किया, तो सिलेबस देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। सिलेबस के अकॉर्डिंगली फिर आप क्या करोगे ना, जैसे आप लोग बच्चे अभी सिक्स सेवन्थ एट्थ के तो बच्चे हैं, तो आप अपने बुक्स के अकॉर्डिंगली, जैसे देखिए एलिमेंट्री वाले पार्ट में अलजेब्रा आती है काफ़ी, ठीक है, उसमें बहुत सारे टॉपिक्स हैं, as we have profit and loss, average, time speed and distance, time and work, ऐसे बहुत सारे टॉपिक्स हैं उसमें, ठीक है। तो वो आप एक एक करके उनको कवर करें, ठीक है। कवर करने का मतलब क्या है कि उनको अच्छे से समझें, सारे क्वेश्चंस करें जो आपके जिस बुक से आप रेफर कर रहे हैं। Then follow last seven years, last seven years की बुकलेट पे सारे क्वेश्चंस कर, कर, करें आप टॉपिक वाइज। परसेंटेज के सब रोज आपने सारे क्वेश्चंस कर लिए, प्रॉफिट एंड लॉस के आपने सारे क्वेश्चंस कर लिए। इससे क्या होगा ना, जब आप उसको बार बार करेंगे, होता क्या है कि जब आप मैथ्स को मल्टीपल टाइम रिपीट करते हैं, एक क्वेश्चन को जब आप मल्टीपल टाइम रिपीट करते हैं तो आप बहुत ज़्यादा सीखते हैं, ठीक है। मतलब एक ही क्वेश्चन से आप बहुत ज़्यादा वेरिएशन सीख सकते हैं, ठीक है। इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको देना चाहता हूँ कि जैसे अगर मैं बात करूँ कार ड्राइव करने का, मैं पिछले दस सालों से कार ड्राइव कर रहा हूँ, ठीक है, अब आप बोलोगे ठीक है सर अब आपको मास्टरी अचीव होगी, लेकिन अभी भी हम क्या करते हैं ना, over the period of time कुछ ना कुछ सीखते हैं नया। ओके, नई नई सिचुएशंस आती है तो नई नई कुछ ना कुछ लर्निंग होती है हमारी। ओके, सो बेसिकली मैथ्स में भी ऐसी है, ऐसा नहीं कि आपने एक टॉपिक कर लिया परसेंटेज तो आपको लगा कि अब मैं उसमें मास्टर हो चुका, नहीं, you have to repeat it number of times. ठीक है, जब तक एग्जाम नहीं आता तब तक आपको परसेंटेज को भी बहुत बार रिवाइज करना ही पड़ेगा, प्रॉफिट एंड लॉस को भी रिवाइज करना पड़ेगा, हर एक टॉपिक को बार बार रिवाइज करना पड़ेगा जब तक एग्जाम आपका हो नहीं जाता। Even after the exam also, क्योंकि आगे भी स्कोप है इसका, R I M C join करोगे वहाँ पर भी स्कोप है ये सारी चीज़ों का। Okay, so do remember this point कि सिलेबस देखने के बाद उन टॉपिक्स को कवर करें, ठीक है, और बेसिकली कोई ना कोई आपको गाइड करने के लिए होना चाहिए ताकि आप उनसे डाउट्स पूछ सको। ओके, साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि अगर आपके पास कोई गाइडेंस के लिए नहीं है तो आप ज़रूर डिफेंस ऑफिसर्स अकेडमी की हेल्प ले सकते हैं। आप हमारा लाइव कोर्स अवेल कर सकते हैं R I M C का, जहाँ पर आपको बहुत बढ़िया गाइडेंस मिलेगी। आप हमारे पास ऑफलाइन आ सकते हैं जहाँ पर वन टू वन इंटरेक्शन आपको मेरे से आ, करने का मौका मिलेगा, डाउट्स आप पूछते हो तो काफ़ी बेनिफिट बच्चों को मिलता है। ओके, तो और आप हमारा ऑनलाइन कोर्स भी अवेल कर सकते हो, डिफेंस ऑफिसर्स अकेडमी का ऐप डाउनलोड करके, वहाँ से भी बच्चों को काफ़ी मदद मिलती है। तो आप इन इन तीनों कोर्सेज को अवेल कर सकते हो। और अगर घर पे कोई गाइड करने के लिए है, आपके पास कोई टीचर्स हैं या पेरेंट्स आपको गाइड कर रहे हैं, तो उससे बेहतर क्या हो सकता है, वो भी बहुत अच्छी बात है। ठीक है, तो syllabus, go through the syllabus, syllabus को अच्छे से समझो और सिलेबस को कंप्लीट करने की कोशिश करो, क्योंकि जब तक जब आप पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लोगे तभी आप सेवेंटी टू सिक्सटी या सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट उसका अचीव कर पाते हो। ओके, हंड्रेड परसेंट अचीव करना मुश्किल हो जाता है अगर आपकी बहुत अच्छी पकड़ है तो। हाँ, देखा गया है मेरे ही स्टूडेंट्स के मैथ्स में दो सौ में से एक सौ अट्ठानवे भी आए। आदित्य राज नाम है उसका और वो बिहार से था, बेचारा इंग्लिश में नहीं कर पाया ना, why should I से बेचारा, वो बहुत अच्छा कर रहा है अभी, वो एन डी ए की प्रिपरेशन कर रहा है, मुझे लगता है कि वो एक दिन ज़रूर ऑफिसर बनेगा, लेकिन उसके मैथ्स में एक सौ अट्ठानवे थे। ओके, अब इंग्लिश में क्या करेंगे, ठीक है सर आपने बता दिया, अच्छा साथ में ओलंपियाड वाली मैथ्स भी, आप ओलंपियाड वाली मैथ्स के लिए तो आपको ना कुछ ना कुछ रेफरेंस लेना ही पड़ेगा, ये आप खुद से नहीं कर सकते, या तो आपको कोई गुरु मिले पढ़ाने के लिए, अदरवाइज आप अगर हमारे पास ऑफलाइन या हमारे पास लाइव नहीं आ सकते तो हमारा ऑनलाइन कोर्स ज़रूर अवेल कीजिएगा। नीचे जो नंबर्स दिए ना इन पे हमसे संपर्क करना, क्योंकि ओलंपियाड वाली मैथ्स को भी साइमल्टेनियसली करना ज़रूरी है, इसलिए मैं कहता हूँ कि मैथ्स को थोड़ा सा समय ज़्यादा देने की ज़रूरत है अब। ओके, ओलंपियाड की मैथ्स चाहे इस बार आए ना आए, but we have to prepare for the worst case scenario, कुछ भी हो सकता है, इसलिए ओलंपियाड की मैथ्स भी साइमल्टेनियसली करना ज़रूरी है। एलिमेंट्री को तो पक्का करना है, वो तो आपकी फाउंडेशन है, लेकिन साथ साथ ओलंपियाड के क्वेश्चंस भी करना ज़रूरी है ताकि एग्जाम्स में आए तो आप एकदम ब्लैंक ना हो जाओ। ठीक है, कुछ ना कुछ तो आप करके आओ ताकि आपके पासिंग मार्क्स तो आ जाए एटलीस्ट।
Same goes for English. अब इंग्लिश में भी बच्चों को लगता है कि इंग्लिश एक बार वन टाइम वाला सब्जेक्ट, अरे भाई इंग्लिश का राइटिंग पोर्शन है, राइटिंग सेक्शन आपको क्या लगता है, writing section takes time. Writing section बच्चे का इन्हांस कैसे होता है जब वो रोज लिखता है। राइटिंग सेक्शन के केस में भी, ग्रामर के केस में भी एक गुरु की जरूरत बहुत पड़ती है। क्यों पड़ती है? क्योंकि देखिए जब बच्चे कुछ ना कुछ पैराग्राफ लिखते हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि बच्चे गलत लिखते हैं, लिखते सही है, लेकिन उसको बहुत रिफाइन किया जा सकता है नेक्स्ट लेवल का, ठीक है, मतलब R I M C के लेवल का उसको रिफाइन किया जा सकता है। वो कौन करेगा? वो टीचर बताता है कि आप ये गलतियां हैं इसको ठीक करो, यहाँ पर ये फ्रेज ऐड करो, यहाँ पर ये वोकेबलरी ऐड करो, फॉर्मेट ठीक करो, वर्ड लिमिट ठीक करो। तो वो सारे टिप्स, ट्रिक्स, तरीके वो टीचर बताता है बच्चे को कि तो इस तरीके का जब फॉलोअप रहता है बच्चे का, बच्चा रोज राइटिंग सेक्शन, रोज एक पैराग्राफ लिख रहा है किसी फ्रेज के ऊपर, किसी टॉपिक के ऊपर, किसी सिचुएशन के ऊपर, उसको रोज फॉलोअप मिल रहा है, रोज फॉलोअप मिल रहा है, तो आप आप खुद ही सोचिए कि क्या उसका राइटिंग सेक्शन इंप्रूव नहीं होगा। प्लस ग्रामर पढ़ रहा है तो ग्रामर की नॉलेज भी वो इंप्लीमेंट कर रहा है अपने राइटिंग सेक्शन में, तो उससे उसका राइटिंग सेक्शन और एनहांस हो रहा है। तो बेसिकली इंग्लिश में भी आपको पहले सिलेबस देखने की ही ज़रूरत है। सिलेबस देख लीजिएगा कौन कौन से टॉपिक्स हैं, पार्ट्स ऑफ स्पीच सारी है, उसके बाद उसको डिटेल में पढ़ना ज़रूरी है, ट्रांसफॉर्मेशन है, टेंसेस है, एक्टिव पैसिव है, बहुत सारी चीज़ें हैं, वो सारी चीज़ें आपसे पूछता है, वो करनी ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद राइटिंग सेक्शन में क्या क्या आता है वो वो देखना ज़रूरी है। लेटर राइटिंग है, उसका फॉर्मेट देखना ज़रूरी है। प्रेसी राइटिंग है, कैसे आप समरी लिखते हैं वो देखना ज़रूरी है। सिचुएशन बेस्ड स्टोरीज हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो वो पूरा सिलेबस उसके accordingly you should have one reference book, ताकि आप उससे अपना सिलेबस पूरा कर सको, अच्छे से समझ सको। अगेन गुरु की ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि बहुत सारी सिचुएशंस ऐसी आती हैं ग्रामर वाले पोर्शन में जो बच्चों को समझ में नहीं आती, ठीक है। इसमें कुछ स्टैटिक पोर्शन भी मैं बोलता हूँ, जैसे वोकैबुलरी वाला पोर्शन है जो कभी चेंज नहीं होता। वैसे तो इंग्लिश पूरी स्टैटिक ही होती है, ठीक है, बस राइटिंग सेक्शन में थोड़े से फॉर्मेट्स में चेंजेस देखने को मिलता है, लेकिन जो वो पढ़ने वाला पोर्शन है जो बच्चे को डेली बेसिस में पढ़ना है वो है वोकैबुलरी वाला पोर्शन, तो उसको आप साइमल्टेनियसली कीजिएगा। देखिए इंग्लिश को अगर आप आ, एक से डेढ़ घंटा देते हो तो उसमें एक घंटा अगर आप ग्रामर को दे रहे हो तो आधा घंटा कम से कम आप राइटिंग सेक्शन को दो। ऑल्टरनेटिवली एक दिन राइटिंग सेक्शन को, एक दिन वोकैब वाले सेक्शन को, जिसमें वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आ जाते हैं, ईडियम्स एंड फ्रेजेस आ जाते हैं, फ्रेजल वर्ब्स आ जाते हैं, मतलब बेसिकली फ्रेजल वर्ब्स प्रीपोजिशन का ही पार्ट है, कुछ फिक्स्ड प्रीपोजिशन से वो आ जाते हैं, ठीक है। बच्चे बच्चों को काफ़ी मुश्किल होता है प्रीपोजिशंस वाले बेस्ड क्वेश्चन सॉल्व करने में, क्योंकि there are some fixed prepositions जो आपको पढ़ने ही पड़ते हैं, ठीक है। तो इंग्लिश में भी आप ग्रामर वाला पोर्शन तो करेंगे ही करेंगे, ग्रामर वाले पोर्शन के साथ थोड़ा सा समय निकालेंगे कौन से पोर्शन के लिए, वोकैबुलरी या राइटिंग सेक्शन वाले पोर्शन के लिए on the daily basis, okay. और किसी ना किसी से अपना राइटिंग सेक्शन चेक जरूर कराएंगे ताकि आपको एक प्रॉपर फॉलोअप मिल पाए। इस तरीके से आप इंग्लिश को अप्रोच करेंगे, पूरा सिलेबस पूरा करेंगे। साइमल्टेनियसली जी के में भी आपने देखना है, स्टैटिक पोर्शन देखना है, कौन कौन सी चीज़ें पूछी जाती है, तो ये भी जी के की बुक रेफर कर लीजिएगा। मैं कहता हूँ स्टैटिक के लिए एन सी ई आर टी से बेस्ट बुक कोई नहीं है।
मैं एकदम डंकी की चोट में बच्चों से बोलता हूँ कि एन सी ई आर टी से बाहर कुछ नहीं पढ़ना, सिक्स्थ सेवन्थ एट्थ की एन सी ई आर टी पढ़ लो, इवन नाइन्थ की पढ़ लो यार, ईजी है, वो आपका स्टैटिक कवर कर लेगा। करंट अफेयर्स के लिए जो हम करंट अफेयर्स बनाते हैं बच्चों के लिए डाउनलोड अपलोड करते हैं वेबसाइट में, वहाँ से आप डाउनलोड करो, वो करंट अफेयर्स पढ़ो, उससे बाहर कुछ नहीं आने वाला। तो जीके का तो थोड़ा सा ईजी रहता है केस, क्योंकि we know कि स्टैटिक में क्या क्या पूछ सकता है आपसे। स्टैटिक के लिए मैंने फिर से आपसे बोला है कि आप स्टैटिक के लिए क्या रेफर करेंगे, आप स्टैटिक के लिए रेफर करेंगे एनसीईआरटीज। करंट अफेयर्स हम लोग बनाते हैं, वो हमारी मेहनत है, तो करंट अफेयर्स आप हमसे ले सकते हैं, इसमें कोई ऐसी दुविधा नहीं है। लेकिन ऑन अ डेली बेसिस आप जब आप एनसीईआरटी पढ़ेंगे तो ऑन अ डेली बेसिस आपको पढ़ना पड़ेगा, पेंसिल से मार्क करना पड़ेगा, ताकि उन्हीं बुक्स में रिवाइज कर सकें आप। Please don't try to make notes out of that N C E R T books, और अलग से नोट्स बना के don't waste your time. अपने सिक्स टू नाइन तक की एनसीईआरटी ले आइए, उसे पढ़ें बस, ठीक है। इसमें ज्योग्राफी आ जाएगी, सोशल साइंस आ जाएगी, तो उसको आपने पढ़ना है, एनवायरनमेंट वाली आ जाएगी, सारी चीज़ें पूछ पूछता है आपसे जीके में, ठीक है। तो इस तरीके से आपने जीके को भी अप्रोच करना है, ओके। करंट अफेयर्स मैंने कहा था हम आपकी हेल्प करेंगे, तो ये ये स्ट्रैटेजी है, ओके, आप लोगों के लिए। और देखिए अब बेसिकली अब ये स्ट्रैटेजी आपने लगाई और ऑन अ डेली बेसिस आप कर रहे हैं, तो देखिए चीज़ें आइडली नहीं जाती, अप्स एंड डाउन्स होता है, ठीक है, ग्राफ ऊपर नीचे जाता है। लेकिन देखिए चार घंटे का जो मैंने समय बोला है, अगर आप चार घंटे ही मिनिमम है, जिन बच्चों के पास समय ही समय है, जो बच्चे घर पे हैं तो वो तो आठ चार को आठ भी कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर कोई बच्चा क्वालिटी टाइम निकाल रहा है, डेली चार घंटा पढ़ रहा है, तो आराम से निकाल सकता है, मैं बता रहा हूँ। क्या पता आठ घंटे वाला ना निकाल पाए, चार घंटे वाला निकाल ले। इसलिए कह रहा हूँ कि क्वालिटी देना ज़रूरी है, ठीक है। ऐसा नहीं कि लंबे समय, आपने देखा होगा बहुत ऐसे बच्चे हैं जो कम पढ़ते हैं लेकिन अच्छे नंबर आते हैं उनके एग्जाम में। क्यों आते हैं? क्योंकि वो बहुत सारी टेक्निक्स यूज़ करते हैं पढ़ते वक्त, चीज़ों को विजुलाइज करते हैं। विजुलाइज करना बड़ा इंपॉर्टेंट है। जब आप लोग हिस्ट्री पढ़ते हो तो चीज़ों को विजुलाइज करना बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरी स्टोरी फ्रेम करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ओके। इवन मैथ्स में जब आप क्वेश्चन सॉल्व करते हो इवन तो विजुलाइज करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जब आप स्टोरीज लिखते हो वहाँ पर भी विजुलाइज, तभी तो आपकी पर्सनैलिटी निकल के आएगी, ओके। तो ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है जहाँ पर बच, बच्चे को एक वो कटिंग एज मिलता है ना और बच्चों से। जो बच्चे आठ आठ घंटे पढ़ रहे हैं, जो चार चार घंटे पढ़ रहे हैं, अब आप बोलोगे सर काफ़ी डिफरेंस है। ऐसा देखिए डिफरेंस तो है, आठ घंटे अगर कोई आठ घंटे अच्छे से पढ़ ले तो फिर तो वो तो टॉप ही कर ले आराम से। लेकिन फिलहाल अगर आप चार घंटे भी मैनेज कर सकते हैं तो वो आपके लिए बहुत है। अच्छा, साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि सपोज़ अगर आपने RIMC के लिए बढ़िया स्ट्रैटेजी बनाई और आप इसे फॉलो नहीं कर पा रहे, तो मतलब डिसहार्टन नहीं होना, आपने वो उसको दोबारा रिवाइव करना है, दोबारा कोशिश करनी है, लेकिन वो रूटीन ज़रूर बनाना है आपने। ऑन अ डेली बेसिस भी बना सकते हैं। सपोज आपका जो रूटीन आपने बनाया वो आप नहीं फॉलो कर पा रहे, तो उस रूटीन को चेंज करें, फिर इंप्लीमेंट करें, चेंज करें, फिर इंप्लीमेंट करें, क्योंकि हिट एंड ट्रायल से ही चीज़ें होती हैं, ओके। और ग्राफ हमेशा ऐसे ऊपर नहीं जाता, ठीक है, आप आप ये मत सोचना कि ग्राफ आपका एकदम इस तरीके से ऊपर चले जाएगा, ऐसे ऐसे ऊपर नहीं आता ग्राफ। मतलब आपने पढ़ा, थोड़ा सा ऊपर गया, थोड़ा सा नीचे भी गया, फिर थोड़ा ऊपर गया, फिर नीचे गया, ऊपर गया, फिर नीचे, लेकिन अल्टीमेटली आप देख रहे होंगे कि ग्राफ ऊपर ही जा रहा है। ठीक है, ये तो आइडल सिचुएशन हो जाती है। ऐसा हम सोचते हैं कि ऐसा करेंगे, रोज़ बारह घंटे पढ़ेंगे, which is not possible, which is not feasible. मैं तो कहता हूँ कि पढ़ाई के साथ साथ खेलना भी ज़रूरी है। अगर आप खेलोगे तो माइंड बहुत एक्टिव रहेगा और अच्छे से ग्रेस्प करोगे चीज़ों को। आठ जिन बच्चों के पास आठ घंटे का समय है, कम से कम दो घंटे वो ज़रूर खेलें। कि छः घंटे का समय उनके लिए काफ़ी है, मोर देन इनफ है पढ़ाई के लिए। अगर वो दो घंटे खेलेंगे तो उनके चांसेस ज़्यादा बढ़ जाएंगे, मैं बता रहा हूँ सिलेक्शन के। ठीक है, ये मैंने खुद देखा हुआ है, मेरा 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 पर्सनल एक्सपीरियंस भी है। ओके, तो ये कुछ चीज़ें जो ध्यान रखनी है। अगर इतनी मेहनत करने के बाद आपने कहा कि सर ठीक है, इतनी मेहनत हमने करी, ओलंपियाड वाली मैथ्स भी हमने पढ़ी, एलिमेंट्री एंड ऑल सारी चीज़ें, और उसके बाद भी अगर आपका एग्जाम क्वालिफाई नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि आपने जिस चीज़ की पढ़ाई करी ना बेटा, देखिए R I M C का एग्जाम इतना डायनेमिक है, सिलेबस ही इतना बढ़िया है। जब आप सिलेबस गो थ्रू करेंगे, जो वीडियोज़ मैंने बनाए हैं, आप सिलेबस गो थ्रू करेंगे, आपकी लर्निंग इतनी बेहतरीन हो जाएगी कि आगे चलने वाले समय में और कॉम्पिटिटिव कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। ओके, आप लेटर ऑन एन डी ए देंगे, आप आई I T के फील्ड में जाएंगे, किसी भी फील्ड में जाए, अगर आप R I M C की अच्छे से तैयारी करते हैं तो कहीं ना कहीं वो आपको रिजल्ट देगा, कहीं ना कहीं वो काम आएगा। वैसे भी पढ़ा हुआ हमेशा काम आता है। ओके, सो I hope कि आज के वीडियोस में मैंने बेसिकली वो चीज़ें कवर कर ली हो जो आपको एक इग्निशन दे सकता है, एक, एक पुश दे सकता है, ताकि आप अपनी पढ़ाई कर सकें। पहले आप सिलेबस ज़रूर एनालाइज कर लीजिएगा अच्छे से, उसके बाद अकॉर्डिंगली अपना टाइम टेबल निकालो, देखो आप कौन कौन सा काम करते हो, कितना समय आपके पास बचता है, कितना समय आप वेस्ट करते हो जिसको आप प्रॉपरली यूटिलाइज कर सकते हो। पहले वो आपको खुद उसमें स्टडी करनी पड़ेगी, खुद अपने लिए एक टाइम टेबल बनाना पड़ेगा और फिर उसको धीरे धीरे आप फॉलो करो। ठीक है, और कोई भी डाउट हो, दिक्कत हो, परेशानी तो मुझसे बात करो ना डायरेक्टली, नीचे दिए गए नंबर्स पर आप संपर्क करो। Whenever I get time आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हो कि sir I am preparing for R I M C, आपसे बात करना चाहते हैं, थोड़ा सा प्रॉब्लम है, गाइडेंस लेना चाहते हैं, आप मैसेज करो, I talk to you. Okay, I hope कि आपको आज का सेशन इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, इन्फॉर्मेशनल लगा होगा। इसी तरीके के और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, hit the bell icon and see you next time. Bye bye, all the best, जय हिंद।